हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे चैनल Info Govt Jobs पर। दोस्तों यहाँ पर Delhi Police Constable भर्ती 2023 का रिजल्ट जारी हो चुका है। आपको पता है अब सभी छात्र हैं वो अपने नॉर्मलाइजेशन नंबर है वो देखना चाहते हैं, क्योंकि रो मार्क्स तो लगभग छात्रों को पता है, आंसर की से उन्होंने मिलान करके पता कर लिया है, बट जो फाइनल आंसर की आएगी, क्योंकि जो रो मार्क्स है आपके वो बढ़ भी सकते हैं घट भी सकते हैं, क्योंकि जो आंसर की आई थी जिसके हिसाब से आपने सोचा है उसके बाद में ऑब्जेक्शन मांगे गए थे, ऑब्जेक्शन के बाद में जो फाइनल आंसर की है वो और आपके जो नॉर्मलाइजेशन स्कोर होगा ये दोनों एक साथ आते हैं। तो अब जो आपके रो मार्क्स हैं वो बढ़ भी सकते हैं घट भी सकते हैं। फाइनल आंसर की के अकॉर्डिंग वो जांच होगी, उसके बाद में नॉर्मलाइजेशन का यूज करके आपके नंबर इंक्रीज होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं, हो सकता है किसी के कम भी हो जाए। तो नॉर्मलाइजेशन स्कोर है वो सभी लोग चेक करना चाहते हैं, क्योंकि जो क्वालिफाई हुए हैं उनको तो इसीलिए चेक करना है कि उनके जो मेन कट ऑफ आई है, अभी जो कट ऑफ आई है रिटर्न उसका फ़िज़िकल के लिए, तो उसके अंदर कितने नंबर उनके ज़्यादा हैं ताकि वो फिजिकल उस हिसाब से कर सके, तैयारी कर सके। अगर वो बाउंड्री पे हैं तो उनके चांसेस लेस हो जाते हैं, अगर उनके पाँच सात नंबर ज़्यादा हैं कट ऑफ से तो उनके चांसेस हैं वो बहुत ज़्यादा हो जाते हैं, तो उनको फिजिकल क्वालिफाई करना बहुत ज़रूरी हो जाता है। और इसी प्रकार जो डिस्क्वालीफाई हुए हैं तो वो भी ये देखना चाहते हैं कि हम कितने नंबर से डिस्क्वालीफाई हुए हैं, कितने नंबर हम, हमारे आए हैं, ताकि आगे कोई वैकेंसी आए तो हमें किस हिसाब से प्रिपरेशन करना होगा। तो सभी लोग अपना नंबर जाना चाहते हैं जो एग्जाम देते हैं, तो वो आप कैसे देखोगे ssc की वेबसाइट से, दो रास्ते मैं आपको बताने वाला हूँ। स्टार्ट करते हैं, चैनल को Subscribe कीजिएगा आगे की अपडेट्स के लिए। दोस्तों नंबर हैं वो जारी कर दिए गए हैं सभी कैंडिडेट्स के जो Delhi Police Constable एग्जीक्यूटिव की जिन्होंने जिन्होंने एग्जाम दी थी, चाहे वो आपके नॉन सेलेक्टेड हो, चाहे फिर शॉर्टलिस्ट जो कैंडिडेट हैं वो हो, जिनका सिलेक्शन हो गया है वो भी नंबर देख पाएंगे, और जिनका सिलेक्शन नहीं हुआ है वो भी नंबर देख पाएंगे। तो ssc की वेबसाइट पर फाइनली यहाँ पर नंबर हैं वो आउट हो चुके हैं। तो सिंपली आपको कैसे देखने हैं वो डिटेल से हम इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं। तो यहाँ पर आपको सिंपली सबसे पहले लॉगिन करना होता है, रजिस्ट्रेशन नंबर और जो पासवर्ड है उसके अनुसार आपको लॉगिन करना है, और जो नंबर है वो जारी किए गए हैं वो दोस्तों नॉर्मलाइजेशन स्कोर है। इसके बाद में और आपके नंबर नहीं बढ़ने वाले हैं। काफ़ी लोगों को डाउट होता है कि क्या हमारे नंबर और इंक्रीज हो सकते हैं आगे, या नॉर्मलाइजेशन हो गया क्या, या फिर नॉर्मलाइजेशन होगा आगे होगा, या फिर अभी हो गया। तो आपको बता दूं जो स्कोर कार्ड जारी किए जा रहे हैं वो सभी नॉर्मलाइजेशन करके स्कोर कार्ड जारी किए जा रहे हैं। तो ये चीज़ ध्यान दें, आगे से आपका यहाँ पर ऐसा कुछ नहीं होगा और नंबरों में परिवर्तन नहीं होगा। फाइनल जब कट ऑफ बनेगी तब तक यही नंबर काम में आएंगे। तो स्टार्ट करते हैं अभी। दोस्तों जो पहला रास्ता है वो यहाँ पर S S C dot N I C dot in की ऑफिशियल वेबसाइट पे आपको आना है। इस वेबसाइट पे आप जैसे ही गूगल के अंदर सर्च करोगे ssc, तो आपको यहाँ पर है वो ये सर्च करोगे तो एक नंबर पे आपका जो है वो ऑप्शन आएगा S S C dot N I C dot in की ऑफिशियल वेबसाइट। उसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपके सामने इस प्रकार से ओपन होगा, जिसमें आपको अपना यूज़र नेम और पासवर्ड डालना है। अब यूज़र नेम और पासवर्ड डालने में काफ़ी जो लोग हैं वो अपनी आईडी पासवर्ड है वो भूल जाते हैं या फिर काफ़ी लोग पासवर्ड भूल जाते हैं, काफ़ी लोग आपकी जो है तो पासवर्ड आपको कैसे देखना है, यूज़र नेम और जो रजिस्ट्रेशन नंबर है वो तो आपके पास यहाँ पर है वो मेल के ऊपर सेव होंगे, तो वहाँ से आप कैसे भी करके ढूंढें। और जो फॉरगेट पासवर्ड का ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जाता है जिसमें आपको अपना जो स्टेट है वो यहाँ पर सेलेक्ट करना है। इसके बाद में आपको अपनी मेल आईडी या फिर मोबाइल नंबर एक चीज़ यहाँ पर सेलेक्ट करनी है और सबमिट कर देना। सबमिट करते आपके पास आएगा ओटीपी, ओटीपी डालोगे तो आपके जो नए पासवर्ड आएंगे उसके बाद में आप उसे चेंज कर सकते हो ओटीपी के बाद में। तो ये है आपका एक तो फॉरगेट पासवर्ड चेंज करने का। अब काफ़ी बार ये होता है दोस्तों, काफ़ी लोगों के साथ ये भी प्रॉब्लम आती है कि वो है जो इसमें बार-बार गलत पासवर्ड लगाते हैं तो उनका अकाउंट लॉक हो जाता है। तो अकाउंट अगर लॉक हो गया है तो सबसे पहले, पहले आपका यही प्रोसीजर फॉलो करना है फॉरगेट पासवर्ड का, जो आपके बाद में फिर आपको अनलॉक का ऑप्शन आएगा। जैसे आप सही पासवर्ड उसमें डालोगे, लॉगिन करोगे, यूज़र नेम के बाद में आपको पासवर्ड सही डालोगे तो आपके पास यहाँ पर जो है वो अनलॉक का ऑप्शन आएगा। अनलॉक पे आपको क्लिक करना है। अनलॉक पे क्लिक करके आपको दोबारा से ओटीपी आएंगे, वो ओटीपी डाल के आप लॉगिन कर सकते हो। तो ये है प्रोसीजर अनलॉक और फॉरगेट पासवर्ड करने का। इसके बाद में आपका हो गया अकाउंट लॉगिन। तो इसके बाद में आपको मैं दिखाता हूँ कैसे शो होगा। जैसे कि मैंने यहाँ पर ये रजिस्ट्रेशन नंबर और जो पासवर्ड है वो डाले हैं, तो अब हमें यहाँ पर ये कैप्चा है ये यहाँ पर पूरा फिलअप कर देना है, जो कि आपका पाँच अक्षर का होगा। तो ये हमने यहाँ पर सेम का सेम फोर्टी सिक्स है, तो ये हमें फोर्टी सिक्स इसमें फिलअप करके इस पर लॉगिन पे क्लिक करना है। लॉगिन पे क्लिक करते ही हमारे सामने इस प्रकार से है वो अकाउंट है वो लॉगिन हो जाएगा। इसके बाद में आपके पास ऑप्शन आता है यहाँ पर रिजल्ट और मार्क्स का। तो सिंपली आपको रिजल्ट और मार्क्स के ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपके सामने यहाँ पर इस प्रकार ऑप्शन आ जाएगा जिसमें आपको रजिस्ट्रेशन नंबर आपके डले होंगे। इसमें आपको एग्जाम है वो सिलेक्ट करनी है, जो भी आपका एग्जाम है, जैसे कि आपका सीजीएल के नंबर फिलहाल लाइव हैं, एमटीएस के नंबर फिलहाल लाइव हैं। तो इन दोनों में से आप जो भी ऑप्शन पर क्लिक करके सबमिट करोगे तो आपके जो नंबर हैं वो यहाँ पर दिख जाएंगे। क्योंकि ये मैं चेक कर रहा हूँ, इस कैंडिडेट ने एग्जाम नहीं दिए हैं सीजीएल एमटीएस के, तो यहाँ पर है ये नंबर है वो शो नहीं हो रहे हैं। तो सिंपली आप शो करोगे तो आपको जो रो मार्क्स है वो और नॉर्मलाइजेशन स्कोर है वो देखने को मिल जाएगा। तो एक तो आपका ये तरीका है। दूसरा जो तरीका है वो आपको SSC score card simply Google के अंदर सर्च करना है, क्योंकि काफ़ी बार क्या रहता है वेबसाइट है वो नहीं चलती है, तो आपको दूसरा तरीका भी काम में लेना पड़ सकता है, या फिर आपके पासवर्ड वगैरह नहीं फॉरगेट हो रहे हैं, आपके पास मेल आईडी भी नहीं है, तो सिंपली आपको इस पर SSC score card है वो गूगल के अंदर सर्च करना है। सर्च करते ही यहाँ पर जो गेट मार्क्स एसएससी का ऑप्शन आएगा यहाँ पर, इस पर आपको सिंपली क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपके सामने ये पेज ओपन हो जाएगा, सीधा जो नंबर देखने का बिना लॉगिन किए हुए। तो इसमें आपको अपना रजिस्ट्रेशन नंबर है, रोल नंबर है, डेट ऑफ बर्थ है और ईमेल आईडी है या फिर मोबाइल नंबर, इन दो में से एक। और यहाँ पर जो आपका है वो एग्ज़ाम सेलेक्ट करना है, जिसके भी एडमिट कार्ड यहाँ पर जैसे कि लाइव होंगे, इसमें मानो रजिस्ट्रेशन नंबर आपको डालना है, इसमें आपको जो रोल नंबर है आपका एडमिट कार्ड में वो डालना है, इसमें आपको डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर लेना है, जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ हो, तो इसमें साल जो भी आपका है वो प्रॉपर आप सेलेक्ट सेलेक्ट करें।
जैसे यहाँ पर ये डेट ऑफ बर्थ हो गई, आईडी डालना है आपको जो भी मेल आईडी होगा यहाँ पर आपका। तो ये जैसे हमने मेल आईडी को डाला है ऐसे ही एग्जांपल के तौर पे। इसके बाद आपको मोबाइल नंबर या फिर मेल आईडी में से एक चीज़ डालनी है, वो आपने डाल दी है। तो इसमें आपको एग्जाम है वो सेलेक्ट करना है। जैसे कि फ़िलहाल कोई एग्जाम के नंबर है वो ssc के द्वारा जारी नहीं किए गए हैं, तो सिंपली आपको इस पर सबमिट पर क्लिक करोगे तो आपको इस यहाँ पर एग्जाम जैसे ही नंबर जारी होंगे, आपके दिल्ली पुलिस के हो या फिर जीडी कांस्टेबल के हो, तो वो नंबर जारी होंगे। तो वो ऑप्शन यहाँ पर आप सेलेक्ट करोगे, सेलेक्ट करते सबमिट करोगे तो आपके नंबर या फिर जो भी आप मेल आईडी या फिर नंबर दे रहे हो उसके ऊपर आपके ओटीपी आएंगे, वो आपको फिलअप करने होंगे। ऐसे आपका हर कोई नंबर नहीं देख सकेगा। ये यहाँ पर ऑप्शन इसमें दिया गया है। तो ये आपके हो गए नंबर चेक करने का पूरा जो प्रोसीजर है वो Delhi Police Constable का, कैसे आप नंबर चेक कर पाओगे। बाकी नंबर आएंगे तो अपडेट हम आपको दे देंगे। और सबके नंबर है वो नॉर्मलाइजेशन के अंदर 90% नंबर इंक्रीज होते हैं। जो आपका रो मार्क्स होता है वो भी आपका बदलाव होता है, क्योंकि जो फाइनल आंसर की और ये आपके जो है नंबर, ये दोनों चीज़ें एक साथ जारी होती हैं। तो उससी जो फाइनल आंसर की आएगी उसके अकॉर्डिंग आपके रो मार्क्स होते हैं और रो मार्क्स के ऊपर ही आपका जो नॉर्मलाइजेशन स्कोर है वो होता है। तो ये प्रोसीजर आपको पूरा फॉलोअप करना होगा। बस आप ध्यान रखें, आपकी जो ssc की वेबसाइट है, जो ssc का आपका जो पेज है उसमें आप डायरेक्ट रिजल्ट के ऑप्शन में जाकर रिजल्ट भी यहाँ पे देख सकते हो। तो आपका जो पासवर्ड है वो अनलॉक करना आपको आना चाहिए, आईडी है वो अनलॉक करनी आनी चाहिए, और आपको जो फॉरगेट पासवर्ड है वो भी आना चाहिए, क्योंकि ये चीज़ है आप अगर कोई इन फ्यूचर फॉर्म आता है तो उसमें भी आपको ये चीज़ें चाहिएंगी, तो ये आपको करना चाहिए। बाकी आगे की अपडेट के लिए आप चैनल को Subscribe करें, वीडियो को Share करें दोस्तों के साथ, और कोई भी डाउट हो तो नीचे Comment जरूर कीजिएगा।